हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं Digital tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप देख सकते हैं, हम बात कर रहे हैं RS Aggarwal हिंदी वाली बुक के बारे में, जिसमें हमारा चैप्टर है एरिया। उसमें हम देख रहे हैं पार्ट नंबर सेकंड एरिया, जो कि mensuration क्षेत्रमिति टू डी का ही पार्ट है। उसमें हम कर रहे हैं पार्ट नंबर सेकंड, जो कि स्टार्ट हो रहा है क्वेश्चन नंबर सेवन से। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में हम देखते हैं क्या कह रहा है। एक आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई से एक सेंटीमीटर अधिक है और परिमाप है चौदह सेंटीमीटर, तो आयत का क्षेत्रफल कितना होगा। तो लंबाई चौड़ाई से एक सेंटीमीटर अधिक है, तो चौड़ाई हमने मान ली कितनी, बी सेंटीमीटर। तो लंबाई क्या होगी इसकी, एक सेंटीमीटर ज्यादा मतलब बी प्लस वन सेंटीमीटर। आपको कह रहा है इसका परिमाप चौदह सेंटीमीटर है, तो परिमाप क्या होता है आयत का? आयत का परिमाप होता है लंबाई प्लस चौड़ाई के टोटल का डबल। तो लंबाई और चौड़ाई की वैल्यू हमें पता है, लंबाई है बी प्लस वन और चौड़ाई तो बी ही है। ये बराबर है क्वेश्चन में चौदह। क्या ये कैंसिल होकर सात हो रहा है, बी और बी ये कितना टू बी और ये प्लस वन बराबर सात, तो टू बी बराबर कितना हो गया ये छः और बी बराबर हो गया तीन। तो इसका मतलब चौड़ाई आ गई हमारे पास तीन और लंबाई एक ज्यादा मतलब चार। एरिया पूछ रहा है जो कि लंबाई इंटू चौड़ाई होता है, तो तीन और चार का गुणा कितना बारह, तो थर्ड ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर एट देखिए। एक आयत के एक विकर्ण की लंबाई 25 सेंटीमीटर है तथा इसका क्षेत्रफल 168 वर्ग सेंटीमीटर है। विकर्ण तो कोई सा भी ले लो आयत के, दोनों ही विकर्ण आपस में बराबर ही होते हैं। तो विकर्ण की लंबाई 25 है, इसका मतलब रूट में L square plus B square ये होता है विकर्ण का मान, ये 25 के बराबर दे रखा। इसका क्षेत्रफल मतलब L इंटू बी जो है वो दे रखा है 168। तो इस आयत की लंबाई कितनी होगी, चलिए देख लेते हैं कितनी होगी। तो यहां से हम क्या निकाल सकते हैं अभी अगर देखें तो L प्लस बी का होल स्क्वायर करें तो वो यहां से जरूर निकल सकता है। L प्लस बी का होल स्क्वायर यहां से निकल सकता है, तो L प्लस बी निकल सकता है, लंबाई और चौड़ाई निकल सकता है। चलिए देखते हैं। L प्लस बी का होल स्क्वायर अगर आप देखेंगे तो क्या होता है, a प्लस बी के होल स्क्वायर से A square plus B square plus two A B. L plus B तो हमें पता नहीं है, तो ये तो एज इट इज रह जाएगा। L square plus B square, यहां से स्क्वायर रूट हटेगा तो 25 का स्क्वायर 625 आ जाएगा और two times of L B मतलब 168 का डबल हम ले लेंगे। तो ये हम देख सकते हैं L प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर 625 है, 168 का डबल करना है तो ये 625 और ये डबल हो जाएगा 8 का कितना 16, फिर 6 का 12 और एक 13, फिर 2 का ये कितना 3। इनको ऐड कर लेते हैं कितना हो रहा है ये।
ये हो जाएगा आपके पास कितना, ये हो गया आपके पास ऐड ही करना इनको 600 और ये कितना 300, 900, 900 और ये 50 हो गया और ये 900 कितना हो रहा है आपके 11, ये 961 हो गया। तो मैं देख सकता हूँ कितना आ गया 31। L प्लस बी जो है मेरे पास आ रहा है 30, ठीक है। आपको पूछ रहा है आयत की लंबाई कितनी होगी, तो आयत की लंबाई कितनी होगी, तो ये तो आंसर होगा नहीं। क्यों नहीं होगा? क्योंकि दोनों का टोटल 31 है, ठीक है। अब हम यहाँ पर ये देख सकते हैं कि हमारे पास L प्लस बी की वैल्यू 31 आई है और हमें वैल्यू निकालनी है केवल और केवल किसकी, L की। तो किस तरीके से होगा देखते हैं। चलिए, अभी तक आंसर तो नहीं निकल पा रहा है, लेकिन जो आपको ये चीजें दे रखी है, जिस तरह से हमने L प्लस बी निकाला वैसे ही हम L माइनस बी भी निकाल सकते हैं A माइनस बी के होल स्क्वायर से, तो वही हम निकाल लेते हैं यहाँ पर। तो इसी तरह से L माइनस बी का होल स्क्वायर भी आपको पता है यही होता है, L square plus B square की वैल्यू 625 आप ले सकते हैं, 2 टाइम्स ऑफ एल बी आप ले सकते हैं 336 और ये L माइनस बी का होल स्क्वायर। तो 625 में से 336 हम लेस कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा हम देख सकते हैं यहाँ पर। तो ये हो जाएगा आपके 36 है तो ये 4 करेंगे तो 40, तो ये हो जाएगा यहाँ पर 64 और ये 125 हो गया और 125 में 64 ऐड करना है तो 64 ऐड कर लेते हैं तो ये हो जाएगा आपके 9 और ये कितना हो जाएगा, ऐड ही करना हमको क्योंकि इतना ही मिल रहा है हमें, देख रहे हैं यहाँ पर, देख लेते हैं फिर से एक बार, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करना है ऐसा समझ लीजिए, या फिर उसमें कितना कम रह रहा है आपके, उसमें कम रह रहा है आपके 4 तो 40, तो ये हो गया आपके 64, तो 125 और ये हो गया आपके 184 और 5, ये हो रहा है 9, तो ये हो जाएगा आपके, हम देख सकते हैं टोटली 289 यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। और इधर से स्क्वायर हटेगा तो स्क्वायर रूट होगा तो 289 आपके 17 का हो जाएगा। तो अब हम देख सकते हैं कि L प्लस बी 31 है और L माइनस बी कितना आपके पास 17, तो आपको क्या निकालना है L, तो L निकालना है तो इन दोनों को ऐड करके आप सब्ट्रैक्ट डिवाइडेड बाई 2 कर लेंगे, आंसर आ जाएगा 31 प्लस 17 डिवाइडेड बाई, तो ये हो गया कितना आपके पास, ये हो जाएगा 48 डिवाइडेड बाई 2, आंसर बनता है 24, जो कि हमारा सेकंड ऑप्शन है और वो बिल्कुल सही है। चलिए, ये था क्वेश्चन नंबर 8। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 9 देखिएगा।
एक आयताकार खेत के विकर्ण की लंबाई 17 मीटर है, इसका मतलब रूट में L square plus B square, इसकी वैल्यू आपको 17 दे रखी है। परिमाप 46 मीटर है, मतलब 2L प्लस बी जो है वो आपके पास 46 है। तो क्या मैं इसको 23 बोल सकता हूँ? बिल्कुल। खेत का क्षेत्रफल क्या होगा, मतलब एल बी निकालना, निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। एल प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है ए प्लस बी के होल स्क्वायर से L square plus B square plus two L B. तो एल प्लस बी तो हमारे पास पड़ा है तेईस, L square plus B square चाहिए तो इधर से स्क्वायर रूट हटा लेंगे तो इधर स्क्वायर हो जाएगा, तो सत्रह का स्क्वायर टू एटी नाइन और ये टू एल बी निकल गया हमारा आंसर। तेईस का स्क्वायर हम देख सकते हैं, तो तेईस का स्क्वायर हम देखें तो कितना बनता है, तो ये हो गया जीरो फोर, ये जीरो नाइन, ये सिक्स और ये कितना ट्वेल्व, तो ये आ गया आपके फाइव ट्वेंटी नाइन और ये टू एटी नाइन इधर आकर क्या होगा माइनस, और ये टू एल बी, तो माइनस कर लेते हैं, एटी नाइन है तो ये वन करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड और ये हो जाएगा, फिर हम देखें तो टू ट्वेंटी नाइन थर्टी और ये टू फोर्टी हो गया। आंसर हम देख सकते हैं कितना आएगा वन टू जीरो, और वन टू जीरो हमारा सेकंड ऑप्शन है जो कि बिल्कुल सही भी है। बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, यदि किसी आयताकार भूखंड की लंबाई को पाँच प्रतिशत बढ़ाया जाए और चौड़ाई को दस परसेंट कम किया जाए तो क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की कमी अथवा वृद्धि होगी। तो पाँच प्रतिशत फाइव परसेंट का मतलब अगर फ्रैक्शन में देखूं तो मैं वन बाई ट्वेंटी कह सकता हूं। चौड़ाई दस प्रतिशत तो दस परसेंटेज का अगर फ्रैक्शन में देखूं तो मैं वन बाई टेन कह सकता हूं। ठीक है, तो इसका मतलब पहले जो लंबाई है वो बीस थी और उस पर कितनी वृद्धि कर दी, एक की। और चौड़ाई के लिए क्या कह रहा है कि दस प्रतिशत कम, पहले दस थी, कितनी कम कर दी, एक, तो बीस पर एक बढ़ा दी, इसका मतलब अब कितनी हो गई इक्कीस, दस पर एक कम कर दी, इसका मतलब अब कितनी हो गई नौ। तो पहले अगर मैं क्षेत्रफल देखूं, जो एरिया था पहले वो लंबाई इंटू चौड़ाई बीस इंटू दस था, मतलब दो सौ था। अब जो नया एरिया आ रहा है चेंज करने के बाद, वो लंबाई चेंज करने के बाद हो रही है इक्कीस, क्योंकि बीस का पाँच परसेंट एक है और वो बढ़ रहा है, और चौड़ाई जो है वो कम की जा रही है तो दस का दस परसेंट एक है तो कितनी हो रही है नौ। तो ये कितना हो गया आपके नौ का दो से अठारह और ये वन एटी नाइन, तो दो सौ से वन एटी नाइन हो रहा है, इसका मतलब क्या हो रहा है, परसेंटेज कम हो रहा है, तो वृद्धि तो होगी नहीं, कमी वाला ऑप्शन ही होगा।
कितना कम हुआ? ये कम हुआ आपके ग्यारह। किस पर कम हुआ? ये कम हुआ 200 पर, और प्रतिशत के लिए 100। ग्यारह बटा दो मैं कह सकता हूं 5.5 परसेंट की कमी हो रही है। वैसे अगर वैल्यू आसान है तो बिना इस मेथड के भी हम कर सकते हैं डायरेक्ट, लेकिन जब वैल्यू मुश्किल होती है तो ये फ्रैक्शन वाला मेथड ही ज़्यादा काम करता है। चलिए, इसीलिए एक ही मेथड हम समझकर चल रहे हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है कि आयत की लंबाई 10 परसेंट बढ़ा दी, चौड़ाई 10 परसेंट कम कर दी तो क्षेत्रफल में कितना परिवर्तन होगा। जैसा कि मैंने कहा वैल्यू आसान होती है तो अभी जो भिन्न वाला फ्रैक्शन वाला बताया था मेथड वो ना लगाकर डायरेक्ट भी लगा सकते हैं। और वो डायरेक्ट मेथड ये है, 10 परसेंट की वृद्धि है तो प्लस में ले लो, 10 परसेंट की कमी है तो माइनस में ले लो, फिर 10 इंटू दस ऊपर दो बार लिखा है नीचे एक बार, ये प्लस में ये माइनस में मल्टीप्लाई किया तो माइनस दस और ये दस ऐड होकर जीरो, ये हंड्रेड अपॉन हंड्रेड कितना वन, वो भी माइनस में, और माइनस का मतलब क्या कमी। तो ये लीजिए एक प्रतिशत की कमी, सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। दूसरा मेथड भी आपको बता दिया, लेकिन ये मेथड जब वैल्यूज आसान होती है तभी काम करता है। अगर वैल्यूज पॉइंट में है तो फिर हमारा जो फ्रैक्शन वाला मेथड था जो पिछले क्वेश्चन में लगाया वो ज़्यादा सही रहेगा। और ये मेथड क्या है, कुछ भी नहीं है, दो वैल्यू दे रखी है, first second, first into second upon hundred. जो इंक्रीज कर रहा है उस वैल्यू को प्लस में लेना है और जो डिक्रीज कर रहा है उस वैल्यू को माइनस में लेना है। और दोनों वैल्यूज का मल्टीप्लीकेशन है तो दोनों प्लस की है तो मल्टीप्लीकेशन प्लस का, दोनों माइनस की है तो मल्टीप्लीकेशन प्लस का, दोनों प्लस माइनस की है तो मल्टीप्लीकेशन माइनस का होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। आयत की लंबाई 50 प्रतिशत कम कर दी, चौड़ाई 80 प्रतिशत बढ़ा दी तो आयत के क्षेत्रफल में कितना परिवर्तन होगा। जो सबसे पहला मेथड देखा था फ्रैक्शन वाला वो भी लगा सकते हैं, जो अभी अभी मेथड देखा first second first into second upon hundred वो भी लगा सकते हैं क्योंकि वैल्यूज आसान है इसलिए। एक नया मेथड और देख लेते हैं, जब वैल्यूज आसान होती है तो वो भी यूज कर सकते हैं। जितना कम हो रहा है हंड्रेड में से उसको कम कर देंगे तो लंबाई पचास परसेंट कम हो रही है तो सौ में से पचास कम किया तो पचास मल्टीप्लाई, और जितना बढ़ रहा है सौ में उतना जोड़ देंगे तो चौड़ाई अस्सी परसेंट बढ़ रही है तो सौ में अस्सी जोड़ दिया तो एक सौ अस्सी। ऊपर हमने दो बार लिखा है तो नीचे सौ एक बार लिखा, लंबाई और चौड़ाई दो बार आएगी तो नीचे सौ एक बार ही आएगा। डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, पंद्रह का आठ से गुणा कर लेते हैं, सॉरी पांच का आठ से गुणा कर लेते हैं तो ये कितना आ गया आपके नब्बे। तो ये जो आया है इसका कंपैरिजन करना है, सौ से तुलना करनी है कम है या ज्यादा। अगर ज्यादा होगा तो सौ से जितना ज्यादा होगा उतने की वृद्धि कहलाएगी, और अगर कम होगा तो सौ से जितना कम होगा उतने की कमी कहलाएगी। तो ये तो कम है, कितना कम है दस, तो दस प्रतिशत की क्या कहलाएगी आपके कमी। इसका मतलब सेकंड ऑप्शन आपका सही होगा। तो आप देख सकते हैं तीन सवालों में मैंने आपको तीन मेथड बता दिए। सबसे बेस्ट मेथड रहता है फ्रैक्शन वाला, भिन्न वाला, जो सबसे पहले वाले सवाल में बताया था, क्वेश्चन नंबर हमने देखा था दस में।
लेकिन जब वैल्यूज आसान होती है तो वो मेथड ना लगाकर ये वाला मेथड या जस्ट इससे पहले क्वेश्चन नंबर ग्यारह में जो देखा first second first into second upon hundred वाला मेथड यूज कर सकते हैं, लेकिन वैल्यूज आसान होनी चाहिए इस मेथड और जो इससे पहले क्वेश्चन नंबर ग्यारह में देखा था उस मेथड के लिए, ठीक है। और अगर वैल्यूज टिपिकल है, पॉइंट्स में है, मिक्स फ्रैक्शंस में है, परसेंटेज की वैल्यू, तो आपका फ्रैक्शन वाला मेथड क्वेश्चन नंबर जो दस में देखा वही काम करता है। चलिए ये भी काम कर जाएंगे लेकिन कैलकुलेशन बढ़ जाएगी। लेकिन अभी जो हमें क्वेश्चन मिल रहे हैं वैल्यूज आसान मिल रही है, तो जब वैल्यूज आसान मिल रही है तो फिर हम शॉर्ट वाला मेथड जो है बिना फ्रैक्शन वाला मेथड वही लगा लेते हैं। लंबाई में 20 प्रतिशत की कमी, तो जो अभी अभी सीखा वही देख लेते हैं, जितना कम है सौ में से कम कर दिया। चौड़ाई में 10 प्रतिशत की कमी तो सौ में से 10 कम कर दिया 90, ऊपर दो बार लिखा तो नीचे 100 कितनी बार, एक बार। आठ का नौ से गुणा किया 72। इसको 100 से कंपेयर करते हैं, कम है या ज्यादा, कम ही है। कितना कम है, ये कम है आपके, हम देख सकते हैं 100 से, ये 100 से कम है आपके 28%। तो जितना कम है उतने की कमी, तो 28% की कमी, और वही पूछ रहा है कमी कितनी होगी। फर्स्ट और सेकंड वाला मेथड भी लगा सकते थे, वो क्या होता फर्स्ट और सेकंड वाला, 20% कम है तो माइनस का 20, 10% कम है तो माइनस का 10, फिर 20 इंटू दस ऊपर दो बार ये 100, ये भी माइनस ये भी माइनस, तो माइनस माइनस डबल जीरो से डबल जीरो, माइनस बीस माइनस दस माइनस तीस प्लस का दो तो माइनस का ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट परसेंट आंसर होता और माइनस किसको बताता, कमी को। ये लीजिए दोनों मेथड लगा लिए इसमें, ठीक है। फ्रैक्शन वाला भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 14 के बारे में। एक आयत की लंबाई 50 प्रतिशत बढ़ाई, चौड़ाई पच्चीस पचास प्रतिशत कम करी, तो आयत का नया क्षेत्रफल पहले क्षेत्रफल की तुलना में कितना कम अथवा अधिक हो गया। वही चीज है, वैल्यूज आसान है तो ये लीजिए, 50 बढ़ाया 50 कम किया तो जितना कम किया 100 में से माइनस कर दिया, ऊपर दो तो नीचे एक बार, 15 का 5 से कर लेते हैं 75, 100 से कंपेयर कर लो, कम है या ज्यादा, कम, कितना कम है 25, तो 25 प्रतिशत की क्या होगी कमी, जो कि हम देख सकते हैं कि इनमें से कोई नहीं, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 क्या कह रहा है देखिएगा, पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर सवाल आपको कह रहा है किसी आयताकार खेत की केवल लंबाई में 50% की वृद्धि करने पर क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। केवल लंबाई में चेंज करा है 50% का, तो डेफिनेटली हमें पता है कि जो एरिया होता है, जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई। तो जो क्षेत्रफल है वो लंबाई इंटू चौड़ाई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, समानुपाती है। तो हम केवल लंबाई में चेंज करेंगे कितना, 50%, चौड़ाई में कोई चेंज नहीं करेंगे तो चौड़ाई हमारी क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। तो जब चौड़ाई अचर है, कांस्टेंट है, तो एरिया डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, एरिया क्षेत्रफल लंबाई के समानुपाती है, तो जितनी लंबाई बढ़ रही है एरिया भी उतना ही बढ़ेगा।
तो आंसर हो जाएगा 50%, मतलब पहला ऑप्शन। क्यों? क्योंकि चौड़ाई आपकी जो है वो फिक्स हो चुकी है, तो ये दोनों आपस में समानुपाती हो चुके हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 16, देखिए। एक आयत की लंबाई में 25% की वृद्धि कर दी जाती है तो इसकी चौड़ाई में कितने प्रतिशत की कमी करेंगे, क्षेत्रफल में कोई परिवर्तन ना हो। जब कभी भी एक चीज बढ़ाकर दूसरी कम करने को कहे तो एक डायरेक्ट मेथड होता है, वो हम लगा सकते हैं। और वो मेथड क्या है, जितना परसेंटेज दे रखा है ऊपर लिखेंगे, ये परसेंटेज वृद्धि का है तो 100 में जोड़कर नीचे लिखेंगे, अगर ये परसेंटेज कमी का होता तो 100 में से घटाकर नीचे लिखते और मल्टीप्लीकेशन में 100 कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा, जो कि आ रहा है 20%। ये तो हो गया सीधी सीधी बात। और अगर उन मेथड से देखना है जो अभी तक किए हैं तो उनसे भी देख सकते हैं। जैसे कि आपको कह रहा है लंबाई में 25% की वृद्धि करी, मतलब 125 लिख दिया। फिर चौड़ाई कितनी कम करूं, तो अगर 10% कम करता तो 90 लिखता, 5% कम करता तो 95 लिखता, 20% कम करता तो 80 लिखता। तो कम जितना भी करूंगा 100 में से माइनस करके ही लिखूंगा, और वो कम कितना करना है वो माना x और उसी की वैल्यू निकालनी है। ऊपर दो बार तो ये क्या हमारे नीचे 100 एक बार, बराबर में क्या आता है, या तो 100 से ज्यादा आता है तो वो वृद्धि बताता है, या 100 से कम आता है तो वो कमी बताता है, लेकिन ना वृद्धि ना कमी कोई परिवर्तन ना हो, इसका मतलब बराबर में 100 ही आना चाहिए। इसको हम कैलकुलेट कर लेते हैं। 25 से गया 4 बार, 25 से गया 5 बार, 5 से ये गया 20 बार, 20 का 4 से गुणा 80, x की वैल्यू निकालनी है, वही आंसर है 100 माइनस एक्स, एक्स उधर 80 इधर, तो आंसर आया 20। तो इस वाले मेथड से भी हम कह सकते हैं 20% पहला ऑप्शन हमारा सही है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 16। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 17 की हमारे नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.
Please like, share, subscribe digital tyari.